हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने थर्ड चैप्टर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट QUESTIONS किए थे, जिसमें हमने सब्ट्रैक्शन एडिशन मेथड भी यूज किया। अब हम लोग बच्चों फोर्थ चैप्टर की एक लास्ट क्लास और अटेंड करेंगे, जिसके अंदर हम लोग के की टर्म निकालने वाले सारे QUESTIONS कवर कर लेंगे। कहोगे अब आप कि सर आप तो पहले सिखा चुके हैं। जी मैं सिखा चुका हूं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो क्वेश्चन करवाए थे मैंने। लेकिन मैंने ये देखा कि कुछ बच्चों को जो थोड़े से वीक हैं, उन बच्चों को उन क्वेश्चन को सोल्व करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आने लगी। तो कोई दिक्कत नहीं, मैंने आपसे यही कहा था कि जब जब आपको प्रॉब्लम आए बस आप मेरे को एक बार मैसेज कर दीजिए, मैं सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप तक पहुंचा दूंगा। तो बच्चों को प्रॉब्लम थी के वाले टर्म में, quadratic equation चैप्टर में, फोर्थ चैप्टर का द्विघात समीकरण वाले चैप्टर में बच्चों को के टर्म निकालने वाले QUESTIONS में दिक्कत आई। वो भी कौन से में? आर डी शर्मा से जब उन्होंने सॉल्व किया। तो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, आज हम उन सारी समस्याओं को दूर करते हैं। तो सबसे पहला काम हमारा क्या बनता है? सबसे पहला काम हमारा ये बनता है कि के वाली टर्म के लिए हमें सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया होगा। तो मैंने आपको बताया था के वाली टर्म का क्वेश्चन जब भी आएगा फोर्थ चैप्टर से, तो वहां पे क्लियर लिखा होगा इट हैज इक्वल रूट्स, इनके पास बराबर मूल हैं। बराबर मूल मतलब क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? D is equal to zero. हमने क्या सीखा था कि इक्वल रूट्स का मतलब है d बराबर होगा जीरो। क्यों? क्योंकि लेस देन मतलब छोटा जीरो होते होगा तो सॉल्व कर ही नहीं सकते, और बड़ा होगा तो कितना बड़ा हो सकता है वो सॉल्व होके ये भी हमें नहीं पता। तो इसलिए जब भी हम सॉल्व करेंगे तो भाई जीरो पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, तो मैं एक एक करके क्वेश्चन ले रहा हूं और आपको पता करना है कि आखिरकार हमने क्वेश्चन में आंसर कैसे कैसे फाइंड करना शुरू किया। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करा रहा हूं, k x square plus four x plus one बराबर जीरो। कह रहा भाई के की वैल्यू निकालो, और आपको पता ही है के की वैल्यू में एक चीज कॉमन दी गई होगी, क्या? इट हैज इक्वल रूट। हर क्वेश्चन में एक चीज कॉमन होगी, बस ठीक है। आपको पता है ए कौन है? ए है एक्स स्क्वायर के साथ वाला, बी कौन है फोर, सी कौन है वन। अब आप डी निकालिए। आपको पता है कि डी जीरो के बराबर लेना है। क्यों लेना है? क्योंकि इक्वल रूट्स है, ये बात हमें पहले से ही दी गई है। डी होता किसके बराबर है? B square minus four A C. B कौन है? फोर, फोर, ए कौन है? के, सी कौन है? वन, बराबर जीरो। फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस फोर के बराबर जीरो, माइनस फोर के वहां जाके हो जाएगा प्लस का फोर के, फोर यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां पे आके डिवाइड करेगा बच्चों, फोर से कैंसिल आउट और के बराबर क्या आ गया? फोर, के बराबर क्या आ गया? फोर, ठीक है। तो ये है के की वैल्यू। एक और देखो, के K x square minus two root five x plus four बराबर ज़ीरो, ये दिया हुआ है बच्चों, ठीक है। चलिए सॉल्व करेंगे फिर से। ए बराबर के, बी बराबर माइनस का टू रूट फाइव, पता है ना बच्चों मैंने क्या बताया था आपको कि माइनस को और प्लस को इंक्लूड करते हुए चलना है, ठीक है। और सी कितना है आपका फोर। चलिए डी बराबर तो जीरो लेंगे, पता ही है क्यों, क्योंकि इक्वल रूट्स हैं। और बी डी होता किसके बराबर है, B square minus four A C. B कितना है माइनस का two root five square, four, A कितना है के, सी कितना है फोर, जीरो। चलो माइनस के टू का स्क्वायर फोर, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, फोर फोर सिक्सटीन के जीरो, पांच चौक बीस, माइनस का सोलह उधर जाके प्लस का सोलह, सोलह यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, चार पंजे चार चौके, तो के की वैल्यू आ गई पांच बटा चार। कितनी आ गई पांच बटा चार। नेक्स्ट नेक्स्ट थर्ड, अब मैं कुछ क्वेश्चन लिख रहा हूं वो आप कर सकते हो, ठीक है। Three x square minus five x plus two के बराबर जीरो, ये क्वेश्चन कर सकते हो आप। Four x square plus k x plus nine बराबर जीरो, ये भी कर सकते हो आप। और two k x square four forty x plus twenty five बराबर जीरो, ये भी कर सकते हो आप। Nine x square minus twenty four x plus k बराबर जीरो, ये भी कर सकते हैं आप। और four x square minus three k x plus one बराबर जीरो, ये भी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ये नोट कीजिए आप जल्दी से, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करवाता हूं मैं, कीजिए जल्दी से। चलो ठीक है बच्चों, नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। चलिए अब ये बात तो मिटाई देता हूं, ये तो पता चली गया कि क्या करना है इसमें, ठीक है। चलिए अब एक नए टाइप का क्वेश्चन लेते हैं और वो करते हैं, ठीक है बच्चों। हम्म ये देखिए, x square minus two five plus two k x plus three seven plus ten k बराबर जीरो।
ठीक है, ये क्वेश्चन दिया है। अब आधे से ज्यादा बच्चे इसको देख के क्वेश्चन को छोड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन ऐसा करना नहीं है बच्चों, क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। हमें क्या करना है फटाफट देखेंगे। देखो एक सिंपल सा काम करना है, ये क्वेश्चन थोड़ा लेंदी जाएगा, लेकिन इसके लिए हमें सिर्फ कुछ बेसिक फॉर्मूलों की जरूरत है। वो क्या है बेसिक फॉर्मूले देखेंगे। देखो आपको पता है, पहले तो वही ए निकाल लो। ए कौन है यहाँ पे? वन। बी कौन है? बी है ये पूरा माइनस का टू फाइव प्लस टू के, ठीक है, क्योंकि एक्स के साथ वाली टर्म को ही बी कहते हैं। सी कौन है? सी है थ्री सेवन प्लस टेन के, ये हो गया आपका सी, ठीक है जी। चलिए अब हमें पता है कि भाई डी बराबर जीरो के होगा, क्यों? क्योंकि इक्वल रूट्स हैं। ये बात इस क्वेश्चन के लिए, के के हर क्वेश्चन के लिए कॉमन है ये बात। डी किसके बराबर होता है? B square minus four A C बराबर जीरो। बी है कितना? बी है माइनस का टू फाइव प्लस टू के का होल स्क्वायर, फोर। ए कितना है? वन। सी कितना है? थ्री सेवन प्लस टेन के। चलिए और बराबर जीरो। भाई माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा और ये बनेगा फाइव प्लस में टू के का whole square minus four three जा ट्वेल्व सेवन प्लस टेन के बराबर जीरो। ये है फोर। इसमें हम a plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो क्या बनेगा? A square plus B square plus two A B, यही जानते हैं हम। चलिए अब इस माइनस ट्वेल्व को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट्टी फोर, फिर इस माइनस ट्वेल्व को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का वन ट्वेंटी के, सही बात है। चलिए अब क्या करेंगे, फोर फाइव का स्क्वायर कितना है ट्वेंटी फाइव, टू का स्क्वायर फोर के का स्क्वायर प्लस टू टू जा फोर और टू टू जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी के माइनस एट्टी फोर माइनस वन ट्वेंटी के बराबर जीरो। अब क्या करेंगे, इस फोर को अंदर मल्टीप्लाई हंड्रेड, अंदर मल्टीप्लाई सिक्सटीन के स्क्वायर, अंदर मल्टीप्लाई एट्टी के माइनस एट्टी फोर वन ट्वेंटी के बराबर जीरो। अब सॉल्व करो, के स्क्वायर वाले को एक तरफ, वन ट्वेंटी में से एट्टी के जाएगा तो क्या बचेगा माइनस का फोर्टी के, और हंड्रेड में से एट्टी फोर जाएगा तो क्या बचेगा प्लस का सिक्सटीन बराबर जीरो। ठीक है, अब अगर मैं गौर से देखूं तो मुझे इन सब में से फोर कॉमन आ रहा है, सही बात है। कितना कॉमन आ रहा है फोर, फोर कॉमन ले लूंगा तो अंदर क्या बचेगा फोर के का square minus ten K plus four बराबर जीरो। क्यों? क्योंकि सिक्सटीन फोर फोर जा, फोर टेन जा फोर्टी, फोर फोर जा। अब फोर यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा वहां जाके डिवाइड करेगा, ठीक है, तो बचेगा फोर के का square minus ten K plus four बराबर जीरो। क्यों? क्योंकि फोर यहाँ मल्टीप्लाई करेगा, वहाँ जाके डिवाइड, और डिवाइड होने से जीरो ही होएगा। तो बन गया ये। अब देख रहे हो दोबारा quadratic equation आ गई। दोबारा क्या आ गई आपके पास? क्वाड्रेटिक, सॉरी, दोबारा quadratic equation आ गई। मतलब आप एक quadratic equation से निकले और वापस दोबारा एक quadratic equation में आ गए। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, कैसे? चाहे तो फैक्टर बना के, चाहे तो डी वाले मेथड से। ठीक है, देखो फैक्टर बनाना आपको आता ही है, मैं आपको इसी में डी वाला मेथड सिखा देता हूं। ठीक है, अब क्या करेंगे आप, डी वन निकालेंगे। क्या निकालेंगे? डी वन। और डी वन क्या होता है? B square minus four A C. B कितना है? माइनस का टेन, ठीक है, माइनस फोर ए, ए कितना है? फोर, सी कितना है? फोर। तो ये आ जाएगा माइनस का, सॉरी टेन का स्क्वायर है ना, तो ये आ जाएगा हंड्रेड माइनस कितना हो गया फोर फोर, ये सिक्सटी फोर हो जाएगा, कटेगा थर्टी सिक्स। तो डी वन कितना आ गया? Thirty six. नाउ अब हमें एक्स थोड़ी निकालना है, हमें तो के निकालना है, क्योंकि हमारे पास जो नई quadratic equation आई है वो के की आई है। तो के के लिए आएगा minus B plus minus under root D one upon में टू ए। माइनस बी कितना है? बी आपका पहले से माइनस टेन है, तो ये माइनस तो फॉर्मूले का है, तो माइनस का ten plus minus D one, D one कितना है? छत्तीस, टू ए कितना है? फोर। तो देखिए माइनस माइनस प्लस का टेन, रूट में से बाहर निकलेगा सिक्स, फोर टू जा एट। अब एक बार वैल्यू लेंगे आप प्लस में और एक बार वैल्यू लेंगे आप माइनस में। किसकी वैल्यू लेंगे? के की। ठीक है, तो ये बनेगा के दस और छह सोलह बटा आठ, दस में से छह गया चार बटा आठ, सॉल्व करेंगे आठ दूनी सोलह, चार दूनी आठ, तो के की वैल्यू एक बार टू एक बार वन बाय टू, तो के की दो वैल्यू आएँगी बच्चों। कौन कौन सी वैल्यू आएँगी? एक वैल्यू आएगी टू और एक वैल्यू आएगी वन बाय टू। तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं ऐसे क्वेश्चनों को। ठीक है, चलो जल्दी से नोट कर लो, फिर एक दो क्वेश्चन और कराता हूं। करो बच्चों करो।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग, ये तो समझ में आ गया होगा, थोड़ा लेंदी है। देखो बच्चों इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, आप ऐसा मत सोचना कि हाँ ये नहीं आ सकते, क्योंकि अगर इस टाइप का टॉपिक दिया हुआ है आपके बुक में तो इससे रिलेटेड टफ से टफ क्वेश्चन वो लोग दे सकते हैं। ठीक है, क्योंकि वो बच्चों से पूछ के टेस्ट नहीं बनाएँगे। तो कुछ बच्चे कहते हैं कि सर ये तो बड़ा टफ सा है, तो भाई टफ सा है तो आपके लिए ही है, बस करना है आपको। के एक्स स्क्वायर और प्लस के एक्स प्लस वन बराबर minus four x square minus x. अब बच्चे इसको देख के मोस्टली क्या कहते हैं कि नहीं जी नहीं, ये नहीं करना, ये गलत काम है। लेकिन बच्चों ये गलत काम को सही तरीके से कैसे करते हैं, आइए देखिए। दोनों माइनस की पार्टी है एक्स वाली, उठा के इधर ले आओ, x square four x square plus का हो जाएगा, ठीक है, फोर एक्स स्क्वायर प्लस का हो जाएगा, ये एक्स भी प्लस का हो जाएगा, और साथ में क्या है, ये तो है ही प्लस का पहले से। अब करना क्या है, एक्स स्क्वायर वाले को एक्स स्क्वायर वाले के साथ रखेंगे तो देखो एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा, फोर प्लस के, हाँ कि ना। अब एक्स वाले को एक्स वाले के साथ रखेंगे तो एक्स कॉमन आ जाएगा, तो अंदर क्या बचेगा, इसकी जगह पे बचेगा वन, इसकी जगह पे के, एक्स कॉमन आ गया, और प्लस बिना एक्स वाला कौन है, सिर्फ वन है, बराबर जीरो। तो लीजिए ए की जगह पे कौन आ गया, फोर प्लस के, बी की जगह पे कौन आ गया, वन प्लस के, ठीक है, सी की जगह पे कौन आ गया, वन, बात खत्म। डी बराबर जीरो चलेगा ही, B square minus four A C बराबर जीरो, बी कितना है, वन प्लस के का whole square minus four, A कितना है, फोर प्लस के, सी कितना है, वन। चलिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोलिए, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B minus, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे फोर फोर जा सिक्सटीन, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फोर के, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई होके तो सेम ही रहेगा, वन का स्क्वायर वन, के का square two k, sixteen, four k, zero. क्या करेंगे, के स्क्वायर फोर में से टू गया माइनस का टू के, सिक्सटीन में से वन गया माइनस का फिफ्टीन बराबर जीरो। अब आपको पता ही है फैक्टर बन नहीं सकते, और फैक्टर या फैक्टर बनाना चाहो तो फैक्टर बना सकते हो, डी से करना चाहो डी से कर सकते हो। मैंने डी वाला तरीका भी करा दिया, फैक्टर वाला भी दिखा देता हूँ। फैक्टर कैसे करते हैं आपको पता ही है, पहले और आखिरी को मल्टीप्लाई, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, तो किससे करेंगे, थ्री से करेंगे फाइव, फाइव से करेंगे वन। मुझे क्या चाहिए, मुझे माइनस का टू चाहिए, तो फाइव में से थ्री जाएगा, टू आ जाएगा, तो बस k square minus five k plus three k, और आपको पता ही है फिफ्टीन को हम थ्री इंटू फाइव लिख सकते हैं, तो के कॉमन लूंगा तो k minus five, three common लेंगे तो क्या आएगा, के माइनस फाइव। हो गया सिंपल।
तो बस एक बार k माइनस फाइव और एक बार k प्लस थ्री, एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको। तो k की दो वैल्यू आई, एक आई फाइव और एक आई माइनस थ्री। ठीक है बच्चों, नोट करो, फिर एक आधा क्वेश्चन और बता देते हैं। ठीक है, अब आप आर डी शर्मा से ना इसके ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन कवर कर सकते हैं। आर डी शर्मा से के वाला कोई भी क्वेश्चन आ जाए वो सारे कर सकते हैं आप। ठीक है, एक दो क्वेश्चन और करा देता हूँ, फिर के वाले क्वेश्चन खत्म, और इस चैप्टर से आपके लायक के क्वेश्चन अभी फिलहाल के लिए खत्म। जब बोर्ड आने वाले होंगे तब और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। ठीक है, चलिए नोट कर लिया। और जो मैं अभी करवा रहा हूं बच्चों आपको, ये बोर्ड में चार चार नंबर के आए हुए हैं। ठीक है, तो इसलिए बहुत तसल्ली से इन सारे टॉपिक्स को करना। पिछली दो क्लासेस जो भी क्लासेस चल, जो भी आपको मैं भेज रहा हूँ वीडियोस, वो सबके सब बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अब ये देखो, ये बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, चलो ये बोर्ड का क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक, बुक में नहीं है, लेकिन क्या भाई बुक में ये टॉपिक है तो आएगा ही आएगा। तो चलिए घबराने की जरूरत ही नहीं है, आपको पता ही है पहले क्या करना है। आप ए लेट कर लेंगे, ए आपको पता ही है ये है, बी लेट कर लेंगे, बी आपका ये है, आप सी लेट कर लेंगे, सी आपका ये है। अब आपको पता ही है डी इक्वल टू जीरो के सॉल्व करेंगे, B square minus four A C बराबर जीरो, बी की जगह पे टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर, फोर ए कितना है आपका टू के प्लस वन, सी कितना आपका K plus five equal to zero. चलिए टू का स्क्वायर फोर, के प्लस थ्री का होल स्क्वायर माइनस फोर, या फोर को पहले अंदर मल्टीप्लाई कर लो। हाँ जी कितना बन जाएगा, फोर को अंदर मल्टीप्लाई एट के प्लस फोर, ये के प्लस फाइव बराबर जीरो। हाँ जी इसको A square plus B square plus two A B minus अंदर मल्टीप्लाई एट के को के से करोगे एट के का स्क्वायर, फिर एट के को फाइव से करोगे, बाहर माइनस है तो माइनस का एट फाइव जा फोर्टी के, ठीक है। फिर फोर से करेंगे तो ये दोनों प्लस है लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस का फोर के, ठीक है।
ठीक, फिर फोर को फाइव से करेंगे तो माइनस का ट्वेंटी इक्वल टू में जीरो, ठीक है, इक्वल टू में जीरो। चलिए अब अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ये फोर के का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर के माइनस एट के का स्क्वायर माइनस फोर्टी और फोर, फोर्टी फोर के माइनस ट्वेंटी बराबर जीरो। हाँ जी, अब ये है फोर के का स्क्वायर, ये है एट के का स्क्वायर, तो एट के में से फोर के जाएगा माइनस का फोर के स्क्वायर, ये माइनस का फोर्टी फोर, ये प्लस का ट्वेंटी फोर, तो माइनस होगा तो माइनस का, ये प्लस का ट्वेंटी के, सॉरी माइनस का ट्वेंटी के। अब ये प्लस का थर्टी सिक्स, ये माइनस का ट्वेंटी, तो माइनस का ट्वेंटी तो इसका मतलब प्लस का सिक्सटीन बराबर जीरो। लेकिन बच्चों quadratic equation में स्क्वायर वाला टर्म हम कभी भी क्या नहीं रखते, माइनस नहीं रखते, तो माइनस कॉमन ले लेंगे। और मैं, मुझे ये दिख रहा है कि माइनस के साथ साथ फोर भी कॉमन आ रहा है, क्यों? क्योंकि फोर ट्वेंटी में भी फोर आता है, सिक्सटीन में भी फोर आता है, तो मैं माइनस का फोर कॉमन लूंगा, क्यों? ताकि के स्क्वायर प्लस का हो जाए, ये भी प्लस का हो जाए, लेकिन ट्वेंटी में से फोर निकाल लिया तो बचा क्या, फाइव, सिक्सटी। अब देखो माइनस कॉमन निकाला है तो ये प्लस वाली चीज किसमें चली जाएगी, माइनस में, और फोर सिक्सटीन में से फोर निकालेंगे तो बचेगा क्या, फोर, माइनस का फोर वहां जाके डिवाइड करेगा, खत्म हो जाएगा, जीरो। quadratic equation तैयार, फोर वन जा फोर, फैक्टर बना दो, फैक्टर बना दो, K square, K square plus four K plus K minus four, नहीं भाई फैक्टर नहीं बनेगा, नहीं बनेगा फैक्टर, नहीं फैक्टर नहीं बनेगा इसका। चलिए इसको डी वाले से ही करना पड़ेगा, तो डी बराबर क्या, ठीक है, अब इसको डी वाले से ही करो, डी बराबर B square minus four A C, यानी डी वन निकालोगे, बी कितना है फाइव का स्क्वायर, फोर, ए कितना है वन, सी कितना है माइनस का फोर, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, माइनस वन प्लस, और ये चार चौक सोलह, और पच्चीस और सोलह कितने होते हैं बच्चों, फोर्टी वन, कितने होते हैं फोर्टी वन, तो डी वन कितना आ गया आपका फोर्टी वन, ठीक है, यानी जीरो से बड़ा। नाउ अब आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है के, तो के के लिए minus B plus minus under root D one, और ये क्या हो जाएगा टू ए माइनस बी कितना आपके पास बच्चों, बी है आपके पास फाइव, तो ये आ गया five plus minus forty one two, A कितना आपके पास, ए है वन, तो के की वैल्यू आई minus plus minus root forty one upon में टू वन जा टू। अब इसको दो तरीके से लिखेंगे, एक बार वैल्यू लेंगे प्लस में और एक बार वैल्यू लेंगे माइनस में, तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं। ठीक है बच्चों, कर लो इसको। देखो हर तरह के क्वेश्चन करवा दिए मैंने तुम्हें, अब हर तरह के।
हर टाइप के क्वेश्चन बच्चों मैं यहाँ पे करवा चुका हूं आपको, अब अब कोई टाइप बचा नहीं है यहाँ पे। एक लास्ट क्वेश्चन और करा रहा हूं, ठीक है, फिर आपकी के वाली टाइप सारी खत्म हो जाएंगी, फिर आप आर डी शर्मा में से इसके सारे क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है बच्चों, ये नोट कर लिया होगा। चलो ये सारे के सारे टाइप अब खत्म, ठीक है, फोर्थ चैप्टर खत्म। अब नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों के लिए फिफ्थ चैप्टर लेकर आ रहा हूं, एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है। और जो मैंने बोर्ड पे लिखे हैं वो तो करना ही है, और अगर नहीं भी लिख रहा हूं ना तो ये मत समझना होमवर्क नहीं मिला आपको, आर डी शर्मा से, ठीक है, सारे क्वेश्चन निपटा दो अब। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और, फिर के वाली टाइप खत्म, और आर डी शर्मा से सारे क्वेश्चन कर दो। ये लो, लो जी शुरू करते हैं। तो इसे लिखो five x square minus four x plus two के अंदर मल्टीप्लाई करो, बनेगा four k x square minus two k x minus k बराबर जीरो। अब क्या करो, एक्स स्क्वायर वाली टर्म एक साथ रखो, ये रही, ठीक है, four k x square plus five x square. अब क्या करेंगे, एक्स वाली टर्म एक साथ रखेंगे, माइनस का टू के एक्स माइनस का फोर एक्स। अब क्या करेंगे, अब बिना एक्स वाली टर्म एक साथ रखेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का के प्लस का टू बराबर जीरो। चलिए इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, एक्स स्क्वायर। तो क्या एक्स स्क्वायर कॉमन लेके आ लेंगे तो क्या बचेगा, फोर के फाइव, और कॉमन क्या निकाला, एक्स स्क्वायर। इन दोनों में क्या कॉमन निकालेंगे, इन दोनों में निकालेंगे कॉमन टू के, क्या कॉमन निकालेंगे, आ, नहीं एक काम करो, एक्स वाली टर्म चाहिए ना हमें तो, सिर्फ और सिर्फ एक्स वाली टर्म, तो ये एक्स होगा ना, यहाँ पे एक्स होगा, फोर एक्स टू के, हाँ ठीक है। चलिए तो इसमें से सिर्फ क्या कॉमन निकालेंगे, माइनस का टू के, चलो छोड़ो, सिर्फ एक्स कॉमन निकालो, तो अंदर क्या बचेगा, माइनस कॉमन निकाल लिया तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा प्लस का टू के प्लस का फोर, और बाहर क्या कॉमन निकला, एक्स। बाहर क्या कॉमन निकला, एक्स। पहले मैंने माइनस कॉमन निकाला ताकि दोनों क्या बन जाए, प्लस के, ठीक है जी। फिर मैंने एक्स कॉमन निकाला और ये आ गया, ठीक। और यहां पे तो क्या रहेगा, माइनस कॉमन निकाल लो, अंदर क्या बनेगा, के प्लस का और टू माइनस का। कंडीशन समझ में आ गई? फिर से देख लो, पहले मैंने एक्स स्क्वायर वालों को एक साथ रखा, एक्स वालों को एक साथ रखा, बिना एक्स वालों को एक साथ रखा, पहले मैंने ये किया है, ठीक है। दूसरे केस में क्या किया है, इधर से एक्स स्क्वायर कॉमन निकाला, इन दोनों में माइनस कॉमन और एक्स कॉमन निकाला, इन दोनों में सिर्फ माइनस कॉमन निकाला, ठीक है, ताकि मेरे लिए क्वेश्चन आसान हो जाए। तो ए क्या है, फोर के प्लस फाइव, बी क्या है, माइनस का टू के प्लस फोर, सी क्या है, माइनस का के माइनस टू, ठीक। अब क्या करेंगे, d बराबर किसके, जीरो के, b square minus four A C बराबर जीरो, b कितना है, माइनस का टू के प्लस फोर का whole square minus four, a कितना है फोर के प्लस फाइव, सी कितना है, c है माइनस का के माइनस टू बराबर जीरो। पहली बात तो माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस में बन जाएगा, ये बात हम जानते हैं। माइनस और ये माइनस तो क्या बन जाएगा, प्लस। हाँ जी, अब इस फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो बन जाएगा सोलह के प्लस बीस और ये के माइनस टू बराबर जीरो, ठीक है। अच्छा ये मत कहना कि अब ये वाला माइनस कहाँ चला गया, अरे ये वाला माइनस और ये वाला माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस बन गया, ये माइनस और ये माइनस, ठीक है। हाँ ध्यान रखना इस बात का। चलिए अब आगे देखते हैं। अब इसमें a plus B का होल स्क्वायर लगाएंगे, a square plus B square plus two A B plus, और इन दोनों को तो क्या करेंगे मल्टीप्लाई, सोलह को के से करेंगे सिक्सटीन के स्क्वायर, सोलह को दो से करेंगे माइनस का सोलह दूनी बत्तीस के, बीस को इससे करेंगे प्लस का बीस के, बीस को दो से करेंगे माइनस का फोर्टी बराबर जीरो। अब ये आएगा दो दूनी चार के स्क्वायर सोलह, चार दूनी आठ दूनी सोलह के, सोलह के स्क्वायर, हाँ भाई बत्तीस में से बीस जाएगा माइनस का बारह के, ठीक है, माइनस का बारह के माइनस चालीस बराबर जीरो। अब एक्स स्क्वायर वाली यानी सॉरी के स्क्वायर वाली टर्म एक साथ सोलह और चार बीस के का स्क्वायर। अब के वाली टर्म सोलह में से बारह गया प्लस चार के, अब बिना के वाली टर्म चालीस में से सोलह गया कितना आएगा माइनस का चौबीस बराबर जीरो। हाँ जी क्या कॉमन आ रहा है, चार कॉमन आ रहा है, निकाल लो चार कॉमन, अंदर बचेगा पांच के का स्क्वायर, सही बात है, प्लस के सही बात है, माइनस का छह सही बात है। चार या मल्टीप्लाई कर रहा वहां जाके डिवाइड करेगा और जाके क्या बन जाएगा जीरो, ठीक है, जाके क्या बन जाएगा जीरो। अब भाई हमें इसके बनाने हैं फैक्टर, अब हमें क्या बनाने हैं इसके फैक्टर, थर्टी के फैक्टर बनाने हैं, तो थर्टी के फैक्टर क्या बनेंगे सिक्स और फाइव, ठीक है, फाइव सिक्स या थर्टी, और थर्टी के फैक्टर क्या बनते हैं सिक्स और फाइव। चलिए तो फाइव के का square plus six k minus five k minus six बराबर जीरो। दोनों में के कॉमन आ रहा है लिखेंगे फाइव के प्लस सिक्स, दोनों में माइनस का वन कॉमन आ रहा है लिखेंगे फाइव के प्लस सिक्स, ठीक है, तो फाइव के प्लस सिक्स और के माइनस वन। अब एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको जीरो के बराबर। K की value minus six upon five और k की वैल्यू वन। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों के लिए ये आज का लास्ट क्वेश्चन था और मैंने प्रॉपर तरीके से आपको एक एक चीज की डिटेलिंग दे दी है कि कैसे सॉल्व करना है, कैसे माइनस करना है, कैसे प्लस करना है। तो आप लोगों को अब के वाले टर्म पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप ट्राई शुरू, ट्राई करना शुरू कीजिए और अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो हम लोग डाउट क्लास में इसको कवर कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए इसे नोट कर लीजिएगा और आज की क्लास बच्चों यहीं खत्म करते हैं।